Today we'll see about the uh, National Family Welfare Programme और नेशनल फैमिली वेलफेयर सर्विसेज। ठीक है, तो आज अपन चीज़ को डील करते हैं। uh, इसमें मेनली चीज़ है कि फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम इंडिया में इसलिए लॉन्च किया गया क्योंकि जैसे ही देश आज़ाद हुआ 1947 के बाद से, तब से समझ में आ चुका था कि इंडिया का जो पॉपुलेशन है वो अनकंट्रोल लेवल पर है। ठीक है, तो अनकंट्रोल लेवल पे रहने के कारण से क्या था कि जो पॉपुलेशन है उसको कंट्रोल लेवल पर लाना बहुत ज़रूरी था। इसके लिए ये ज़रूरी था कि स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को अडॉप्ट किया जाए। ठीक है, तो पहले के समय पे जो कपल्स होते थे, आप देखे होंगे कि उनके जो चिल्ड्रंस हैं वो मिनिमम पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तक बच्चे हुआ करते थे, जो कि एक देखा जाए तो हमारे कम्युनिटी के लिए प्रोडक्टिव असेट्स नहीं थे, क्योंकि हमारे पास इंडिया में उस लेवल की फैसिलिटीज़ प्रोवाइडेड नहीं थी कि उनको सभी को क्वालिटी लाइफ दे सकें। और अगर हम चाहते हैं कि अपने कंट्री में क्वालिटी लाइफ इम्प्रूव किया जाए, लोगों का लाइफ क्वालिटी इम्प्रूव किया जाए, तो सीधी सी बात है कि कंट्रोल और सेलेक्टिव ब्रीडिंग होना चाहिए। ठीक है, तो इस चीज़ को फोकस करके गवर्नमेंट ने नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम या national family welfare services adopt किया गया, जो कि ख़ास तौर पे बेसिकली फोकस रहता है आ, अपने <clears throat> फैमिली प्लानिंग मेथड्स के ऊपर। ठीक है, तो अपन देखेंगे कि ये 1951 में लॉन्च हुआ था प्रोग्राम। अपन इंट्रोडक्शन देखते हैं। Family planning means planning by individual or couple to have only the children they want they want when they want them. This is responsible parenthood. ठीक है, मतलब कि अगर जब उनको ज़रूरत हो तब वो बच्चा प्लान करे। जैसे कि अभी के समय पर अगर देखा जाए तो अपन बोलते हैं कि कम से कम बच्चों के बीच में तीन साल का गैप होना चाहिए, दो से ज़्यादा बच्चे नहीं रखने चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं, तो सब चीज़ों को अडॉप्ट करने के लिए लोगों के पास ऑप्शन देने पड़ेंगे, जो कि फैमिली प्लानिंग सर्विसेज के ज़रिए अपन इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो अपन देखेंगे family welfare include not only planning of birth but the welfare of whole family by means of total family health care. The family welfare program has high priority in India because its success depends upon the quality of life of all citizen. ठीक है, तो बेसिकली यही है कि सिर्फ फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम को हम लोग सिर्फ इसलिए लॉन्च नहीं करने कि हमको पॉपुलेशन कंट्रोल करना है, बल्कि इसलिए कि हम लोग लोगों की लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकें। ठीक है, पूरे के पूरे फैमिली के हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें। ठीक है, the next is <clears throat> history of family welfare programme. It was started in 1951, ठीक है, soon after the independence. In 1977 the government of India redesigned the National Family Welfare Programme uh, planning programme as the National Family Welfare Programme. ठीक है, इसको बाद में नाम को चेंज करके नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम कर दिया गया था, जो कि पहले नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के नाम से जाना जाता था।
And also change the name of the Ministry of Health and Family Planning to Ministry of Health and Family Welfare. ठीक है, जो कि आज भी चलन में है, जो भी आज भी अपन बोलते हैं Ministry of Health and Family Welfare. It is reflection of the government anxiety to promote planning through the total welfare of the family. ठीक है, गवर्नमेंट को चिंता है कि सभी के हेल्थ को कैसे प्रमोट किया जाए, तो हेल्थ को तभी प्रमोट कर सकते हैं जब हम लोग सभी के फैमिली मेम्बर के लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकें। ठीक है, तो इसीलिए क्या था, to promote family planning through the total welfare of the family. ठीक है, तो फैमिली के टोटल वेलफेयर को फोकस करके लॉन्च किया गया था। It is aimed at achieving a higher end example to improve the quality of life of the people. At, at most जो बेसिक चीज़, जो खास चीज़ पर अपन किया गया था कि लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव करना है। पॉपुलेशन कंट्रोल होगा तो डेफिनेटली लाइफ क्वालिटी इम्प्रूव होगी। It is the first country in the world that implemented the family welfare programme at government level. ठीक है, वर्ल्ड की पहली कंपनी गवर्नमेंट थी जो कि Family Welfare Programme लाई थी। और आज भी अगर देखा जाए तो चाइना के बाद जस्ट हम लोग का जो पॉपुलेशन है वो अराउंड 1.3 करोड़ हो चुका है। ठीक है, सॉरी 130 करोड़ हो चुका है। ठीक है, तो देखा जाए तो बहुत ही बड़ा पॉपुलेशन है। चाइना से हम लोग कुछ कदम दूर हैं, जो कि आने वाले आ, कुछ सालों में 2025 तक हम लोग इसको क्रॉस कर जाएँगे। Health is India is the first country, health is a part of concurrent list, but center provide 100% assistance, but center provide 100% assistance to state for the program. ठीक है, इसमें पूरा का पूरा पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के साइड से दिया जाता है स्टेट गवर्नमेंट को, ताकि इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके। Government had has centrated on this programme in various five year plans. ठीक है, गवर्नमेंट का फोकस कई प्रकार के फाइव ईयर प्लान में इसके ऊपर फैमिली को कंट्रोल करने के लिए, फैमिली प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने के लिए काफ़ी फोकस रहा है। Through higher priority was accorded to it after fourth five year plan. ठीक है, फोर्थ ईयर फाइव ईयर प्लान के बाद से इस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। Due to bad effect of emergency and faulty propaganda, family family suffered major setback during 1977 to 1979। कई प्रकार के प्रोपेगेंडा बनाए गए थे कि अगर ट्यूबेक्टमी कर दिया गया, वैसेक्टमी कर दिया गया तो ये प्रॉब्लम हो जाता है, वो प्रॉब्लम हो जाता है। ख़ासतौर पर <clears throat> mails में कई प्रकार के अब बताया गया कि उन लोगों में जो है इनफर्टिलिटी आ जाता है, ऐसे तरीके के कई प्रकार के आरोप लगते रहे हैं। तो जिसके कारण से लोगों में एक तरीके से रूमर फैल गया था कि ये प्रोग्राम को, इस तरीके के family planning मेथड को हमको अडॉप्ट नहीं करना है।
Then it was dedicated in national health policy 1993 जो नेशनल हेल्थ पॉलिसी लाया गया था, उसमें एनआरआर जो है नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो है should be one by two thousand जो टारगेट रखा गया था 1993 में कि जो एनआरआर है हमारा वो वन बाय टू थाउजेंड होना चाहिए, ठीक है, ईयर टू थाउजेंड तक कंप्लीट होना चाहिए। The seventh year plan placed more emphasis on the use of spacing method between the birth of two children. और सेवन्थ प्लान में मेन ध्यान दिया गया कि दो बच्चों के बीच में बर्थ स्पेसिंग को रखा जाए, ठीक है, जो कि आज भी रिकमेंडेड है कि एक बच्चे, दो बच्चों के बीच में थ्री ईयर का एटलीस्ट गैप होना चाहिए। Family welfare programme has been renamed the remained the important aspects of each five year plan national health programs which include, ठीक है। तो ये क्या है, National Family Welfare Programme को क्या है, रिमेन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स रखा गया है हर एक फाइव ईयर प्लान में, ठीक है। अपन जानते हैं कि ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान तक हमारे इंडिया में चला है 2070 तक, उसके बाद से प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया को चेंज करके नीति आयोग बना दिया गया, उसके बाद से फाइव ईयर प्लान का आना अब इंडिया में बंद हो चुका है। तो जब तक फाइव ईयर प्लान चला है तब तक हमारे लिए बहुत ज़्यादा फाइव ईयर प्लान में Family Welfare Programme जो है इंपॉर्टेंट रोल रखा है। अब देखते हैं कंसेप्ट क्या है, ठीक है, किस कंसेप्ट या किस ब्लूप्रिंट के आधार पर हम Family Welfare Programme को इम्प्लीमेंट करते हैं। The first concept, the concept of welfare is basically related to quality of life, ठीक है। डेफिनेटली बात है कि अगर हम लोग बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन रखेंगे और हमारे पास रिसोर्सेज कम है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी कम है, सोशल सिस्टम स्ट्रांग नहीं है, इंस्टीट्यूशंस हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ उतनी नहीं है हमारे पास, तो हम क्वालिटी लाइफ अपने कंट्री के लोगों के लिए अपन नहीं सोच पा सकते, है ना। तो सबसे पहला बेसिकली जो है रिलेट करता है क्वालिटी ऑफ लाइफ, ठीक है। As such it include education, nutrition, health, empowerment, women welfare and rights, shelter, safe drinking water, all vital factor associated with the concept of welfare, ठीक है। एक इंसान के जीने के लिए कई प्रकार की चीज़ों की आवश्यकता होती है, कई प्रकार के लाइफ क्वालिटी की आवश्यकता हो सकती है, जो कि एजुकेशन हो सकता है, न्यूट्रिशन हो सकता है, अच्छा एम्प्लॉयमेंट हो सकता है, राइट्स हो सकते हैं। तो ये सब अगर अनकंट्रोल लेवल पर पॉपुलेशन होगा तो इसको अचीव कर पाना काफ़ी मुश्किल होगा। तो नेक्स्ट कंसेप्ट इसका यही था। Then next concept पर देखेंगे, it is centrally sponsored programme for this the state receive hundred percent assistant from central government, ठीक है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है जिसमें जिसके के लिए हंड्रेड परसेंट पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट को मिलता है। The emphasis is on a child family, ठीक है, जो फोकस रखा गया था वो चाइल्ड फैमिली के ऊपर रखा गया था। Then also the emphasis is, is on spacing method along with terminal method, ठीक है, दोनों ऑप्शन दिए गए थे, स्पेसिंग मेथड भी अपनाया जाए और टर्मिनल मेथड भी अपनाया जाए, जो कि टर्मिनेट करता हो प्रेगनेंसी को, ठीक है, अगर प्रेग्नेंट हो भी गए हों तो उसको टर्मिनेट करता हो, जो कि आमतौर पे एमटीपी अपन जानते हैं, ठीक है। The current policy is to promote family planning on the basis of voluntary and informed acceptance with the with full community participation, ठीक है।
क्या होना चाहिए? वॉलेंट्री एंड इन्फॉर्म्ड एक्सेप्टेंस, मतलब जो भी family planning मेथड अवेलेबल हो उसको वो वॉलेंट्री अडॉप्ट करते हों, ठीक है, फोर्सफुली नहीं बल्कि वॉलेंट्री अडॉप्ट करते हों और उनको पता इन्फॉर्म किया जाए कि इसमें क्या-क्या, अ, बेनिफिट उनको मिल सकते हैं। <clears throat> The services are taken to every door steps in order to motivate families to accept the small family norms, ठीक है। ये जो, अ, फैसिलिटीज़ है उसको इतना, अ, ईजी एसेस बनाया गया कि हर एक कोई इसको अडॉप्ट कर सके। Then next, क्या-क्या एम्स रखे गए थे? सबसे पहला है to promote adoption of small family size norms on the basis of voluntary acceptance, ठीक है। इस समय स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को अडॉप्ट करने के लिए बोला गया था, जो कि जिसका नारा दिया गया था हम दो हमारे दो, बहुत पॉपुलर रहा है कि कोई भी एक कपल जो है वो दो से अधिक बच्चे ना रखे, जो कि अभी भी चल रहा है। To promote the use of spacing method, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हमको स्पेसिंग मेथड को अडॉप्ट, अ, प्रमोट करना है ताकि लोग उसको अडॉप्ट यूज़ करें, जो कि उस समय पे पॉपुलर रहा है Mala D, Mala N, copper T and condoms. To ensure adequate supply of contraceptive to all eligible couple within the easy reach, ठीक है। अगर लोगों में डिमांड है और हम सप्लाई नहीं दे पा रहे तो हम पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं कर सकते और हमारा जो Family Welfare Programme है वो, अ, उतना अच्छा स्मूथ लेवल पर नहीं होगा, क्योंकि एक बार वो लोग बिहेवियर चेंज करते हैं, अगर उसको अडॉप्ट करते हैं और हम लोग अगर उसकी सप्लाई को रूटीन नहीं रख सकते हैं तो हो सकता है कि वो लोग उसको एस्केप करके दूसरे, अ, तरीके से चले जाएँ, या हो सकता है कि वो, अ, बेबी कंसीव कर ले, है ना। तो इसलिए इंश्योर करना है कि हमारा सप्लाई जो है वो एडिक्वेट रख रहा है। नेक्स्ट टाइम है to arrange for clinical and surgical services so as to achieve the set target, ठीक है। क्या करना है? Arrange for clinical and surgical services, ठीक है, ताकि हमारा टारगेट को अचीव किया जा सके। <clears throat> गवर्नमेंट का क्या है, हर साल का टारगेट होता है कि हर एक पॉपुलेशन में कितना परसेंटेज, अ, हमको फैमिली को कवर करना है, और वो पॉपुलेशन बेस्ड हर एक डिस्ट्रिक्ट का, हर एक स्टेट का अलग-अलग हो सकता है। तो उसके लिए हमको क्या करना है, arrange for clinical and surgical services. तो हम दोनों तरीके की सर्विसेज हमको पर अडॉप्ट करनी है। हमको पता है कि अगर हमको long term family planning services देनी है तो सबसे अच्छा मेथड है परमानेंट मेथड, जो कि ट्यूबेक्टमी एंड वेसेक्टमी होता है। तो उसके लिए हमको surgical services at all level हमको प्रोवाइड करना ज़रूरी है। Then participation of volunteer organisation, local leaders, local self government in Family Welfare Programme at various level. सभी लेवल पर जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस है, खास तौर पे वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशंस या जो गवर्नमेंट को बैक सपोर्ट करते हों, ऐसे लेवल, ऐसे सभी जो, अ, ऑर्गेनाइजेशंस है उनको अच्छे तरीके से इन्वॉल्व करके प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। Then using the means of mass communication and interpersonal communication to the overcome the uh, Communication to overcome the social and cultural hindrance in adopting the program और extensive use of public health education for family planning. ठीक है, मास मीडिया ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर एजुकेट करते हैं अपन, मास मीडिया अगर एडवर्टीजमेंट होता है कि ये ये सारे ऑप्शंस हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, सोशल स्टिग्मा दूर करते हैं अपन, तो डेफिनेटली लोग बहुत तरीके से इसको अडॉप्ट करेंगे। तो मास मीडिया को भी करना है, जैसे कि पेपर में एडवर्टीजमेंट हो गया, उस समय पे रेडियो हो गया, टीवी हो गया, और आज के समय पे अगर देखा जाए तो कई प्रकार के मेथड्स हैं, आजकल सोशल मीडिया भी है। देन एक गोल्स, क्या गोल सेट किए गए थे इस प्रोग्राम को जब लॉन्च किया गया था 1951 में, तो <clears throat> ये प्रोग्राम जो है बार बार उसको अपग्रेड भी किया गया है बीच बीच में, ठीक है। Family welfare programme has laid down by the following long term goals to be achieve by the year 2000। जब हम ईयर 2000, ठीक है, जब हम 2000 ईयर में जब हम पहुँचेंगे तो हमारे लिए कुछ गोल सेट किए गए थे काफ़ी पहले कि हमको क्या करना है, ठीक है। तो फर्स्ट गोल है reduction of birth rate from twenty twenty nine per one thousand in nineteen ninety two to twenty one by two thousand A D, ठीक है। जो रिडक्शन ऑफ बर्थ रेट करना है पर वन थाउजेंड में ट्वेंटी नाइन था, जो कि नाइन्टी टू के हिसाब से था, उसको अपने को बर्थ रेट को रिड्यूस करके ट्वेंटी वन ला देना है पर one thousand by two thousand by year two thousand, ठीक है। Reduction of death rate from ten in nineteen ninety two to nine by पर वन थाउजेंड, ठीक है। Then raising couple protection rate from forty three point three in nineteen ninety to sixty percent, जो सी पी आर रेट है अपना, उसको क्या कर देना है, इंक्रीज कर देना है अप टू सिक्सटी परसेंट, ठीक है, जो कि नाइनटीन नाइन्टी के हिसाब से देखा जाए तो forty three point three percent था। Then reduction in average family size from 4.2 in 1990 to 2.3, ठीक है। फैमिली साइज जो 4.2 था, ठीक है, उसको कहाँ तक ला देना है, 2.3 तक। ये सब ईयर 2000 में जब हम पहुँचेंगे तब तक के टारगेट थे, जो कि काफ़ी टारगेट ईयर 2000 तक अचीव कर लिए गए इसमें, लेकिन 70% से ज़्यादा टारगेट को अचीव नहीं कर पाया गया। लेकिन अभी अगर देखा जाए तो आफ्टर 2000, ईयर 2000 एनआरएचएम के आने के बाद, ठीक है, इस ये सारे प्रोग्राम को अचीव करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है और अब ये सारे टारगेट काफ़ी हद तक अचीव कर लिए गए हैं। Then decrease in infant mortality rate from 79 in 1992 to less than 60 पर 1000 लाइव बर्थ, जो कि अचीव कर लिया गया है। अगर आज के समय पे अगर हम इंडिया में देखें तो हमारे यहाँ पे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट जो है वो पर 1046 में आ चुका है और छत्तीसगढ़ की बात करें तो बहुत ही अच्छे लेवल पर है, जहाँ पर आईएमआर जो रेट है वो अराउंड 25 टू 20 30 के बीच में आ चुका है, ठीक है। तो बहुत अच्छा अगर देखा जाए तो नेशनल लेवल से देखा जाए तो हम स्टेट में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। Then reduction of net protection rate N P R sorry N R R from 1.8 in 1991 1990 eighty one to one, ठीक है। तो उसको 1.8 जो है एन आर आर उसको 1 तक हमको रिड्यूस कर देना है। Then impact of family welfare activities. Nearly ninety percent, ninety eight percent of women and ninety nine percent of men in the age group of 15 and 49 have a good knowledge about one or more method of contraception. ठीक है, अभी हम लोग बहुत ज़्यादा अवेयर हो चुके हैं सब चीज़ों के लिए, क्या क्या मेथड अवेलेबल है। Adolescent seem to be well aware of the modern method of contraception. Modern method अगर बोल एडोलसेंट्स की बात किया जाए तो मॉडर्न मेथड जो है कि आमतौर पे जो यंग कपल्स के द्वारा यूज़ किया जाता है वो है, या एडोलसेंट के द्वारा यूज़ किया जाता है वो है कॉन्डम्स, ठीक है, मेल एंड फीमेल कॉन्डम्स, ठीक है। Over 97% of women and 95% of men are knowledgeable about female sterilization, ठीक है, which is the most popular modern, uh, permanent method of fam-, total family planning, while only 79% of women and 80% of men have heard about male sterilization. तो अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक मास कम्युनिकेशन के ज़रिए लोगों में अवेयरनेस गया है। 93% of men have awareness about the use of condoms, while only seventy-five percent, 74% of women are aware of the same. Then around 80% of men and women have a fair knowledge about contraception. तो ये है impact fam-, impact of family welfare activities. मतलब कि इम्पैक्ट मतलब इसकी पहुंच कहाँ तक लोगों तक गई है, कहाँ तक वो अवेयर हुए हैं, कहाँ तक वो यूज़ कर रहे हैं, ये उसका इम्पैक्ट को बताता है। Then importance of family welfare programme, क्या क्या, अ, इम्पोर्टेंस इसमें रखा गया है। The year 2010-11 ended with three thirty four point nine million family planning, uh, acceptors at national level, comparing of 5 million sterilization, 5.5 million IUD insertion, 16 million condom users and 8.3 million oral pill users. ठीक है, users are again three thirty five point six million family planning acceptance in 2009-10. ठीक है, तो अगर देखा जाए तो हमारा जो family planning एक्सेप्टेंस है वो काफ़ी अच्छे लेवल पर, अ, बढ़ा है, लोग बहुत ज़्यादा अडॉप्ट कर रहे हैं। ये तो ऐसे डाटा है जो कि गवर्नमेंट तरीके से रिकॉर्डेड है, कई ऐसे भी हैं जो कि, अ, मार्केट से परचेस करके कई और दूसरे तरीके के मेथड्स को भी अडॉप्ट करते हैं। Over the decades there has been a sustainable increase in contraception use in India. संभावना जताई जा रही है कि आगे चल के भी हम लोग, अ, कॉन्ट्रासेप्शन को बहुत अच्छे पैमाने पे इसको यूज़ किया जाएगा। Then है आई यू डी इंसर्शन, ये बहुत ही, अ, कॉमन चीज़ है जो कि वुमेंस, ख़ासतौर पे अर्बन स्लम्स वुमेंस एंड ख़ासतौर पे विलेजर्स वुमेंस, इनको जो गायनोकोलॉजिस्ट हैं, वहाँ के डॉक्टर हैं, आशा वर्कर हैं, ए एन एम मितानिन, ये सब बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं कि आप लोग आई यू डी इंसर्शन करिए, क्योंकि पहले आई यू डी आता था 6 मंथ वाला, फिर 3 year, 5 year, 10 year, 15 year तक का आई यू डी आज के डेट में अवेलेबल है। ठीक है, Then condom users and oral pill users based on the distribution figure reported there were 16 million, ठीक है, 16 million equivalent users of condom and 83.7 million equivalent users of oral pill. तो अगर देखा जाए तो कॉन्डम से ज़्यादा ओरल पिल यूज़ किया जा रहा है as per 2010-11 census. Number of birth prevented, implementation of various family planning measure prevented 16.335 million birth in the country during 2010-11 as compared to 16.605 million in 2010-9-10। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो इतने मिलियन हम लोग बर्थ प्रिवेंट करने से रोक लिए, मतलब सीधी सी बात है इतना लाख जो हम लोग बर्थ है उसको रोक लिए हैं। ठीक है, लगभग एक करोड़ या अपन बोल सकते हाँ एक करोड़ साठ लाख के आसपास पॉपुलेशन हम रोक लिए हैं। The cumulative total of birth avoided in the country up to 2010-11 was 442.75 million. काफ़ी बड़ा पॉपुलेशन को हम लोग बर्थ से रोक लिए हैं। ठीक है, then strategy of family welfare programme, क्या क्या स्ट्रैटेजी अपनाई गई है इसको अपन थोड़ा शॉर्ट में जल्दी से देखेंगे। इंटीग्रेशन विथ हेल्थ सर्विसेज, ठीक है, जो भी फैमिली वेलफेयर सर्विसेज है उसको इंटीग्रेट कर दिया गया है हेल्थ सर्विसेज के साथ, ताकि ये सब सर्विसेज हर लेवल की हेल्थ सर्विसेज में मिल सके, चाहे सब सेंटर हो, पीएचसी हो, सीएचसी हो, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो, ये सभी जगह सर्विसेज मिल सकें। लेकिन इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं, जैसे कि सब सेंटर में अगर आप देखेंगे कि अगर हम चाहें एम कि एम टी पी करना है तो वहाँ पर नर्सेस को उतना अलाउड नहीं है। ठीक है, इसके लिए मेडिकल ऑफिसर का होना ज़रूरी है। अगर हम लोग परमानेंट मेथड पे जाएँ तो वो भी वहाँ पर करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसके लिए भी कैंप लगा के इसके व्यवस्था किया जाता है। यानी integration with maternity and child health, क्या कर दिया गया है, इंटीग्रेट कर दिया गया है with maternal and child health. ठीक है, जो कि फैमिली वेलफेयर जो सर्विसेज है उसको एमसीएच से भी मर्ज कर दिया गया है। ठीक है, then concentration in rural areas, ठीक है, ख़ास तौर पे जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है, लेस एजुकेशन है, number of family size increase है, वो रूरल एरिया में है। और अराउंड हमारा सेवेंटी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो कहाँ रहता है, विलेजेस में। तो फोकस जो है वो रूरल एरिया को किया गया है ताकि वहाँ पर ज़्यादा फैमिली को इंक्रीज़ होने से रोका जा सके। देन है लिटरेसी। अपन जानते हैं कि इंडिया में लिटरेसी रेट बहुत कम है, ख़ासतौर पर रूरल एरिया में और अर्बन स्लम्स में, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। तो इसीलिए क्या है, लिटरेसी को हमको आगे बढ़ाना है। ठीक है, देन है breast feeding. Breast feeding is encouraged. It, it is estimated that about five million birth per annum can be prevented through breast feeding. Then है Raising the age of age for age for marriage, ठीक है, जो पहले समय पे बहुत जल्दी तेरह चौदह साल में शादी कर जाता था, उसको अभी इंडिया में लॉ ला के क्या कर दिया गया है, वुमेंस के लिए एटीन ईयर्स, मेंस के लिए ट्वेंटी वन ईयर्स सील कर दिया गया है, ठीक है। इससे पहले अगर कोई शादी करता है तो गैर कानूनी है। Then minimum need programme, ठीक है, अपन आगे भी पढ़े थे कि मिनिमम नीड प्रोग्राम जो काफ़ी सारे basic sanitation, education, clean water supply, immunization, ये सब मिनिमम प्रोग्राम थे, तो ये सब चीज़ों को भी फुलफिल किया जाए। Then incentives, ठीक है, जितने भी वर्कर जो काम करते हैं, जो केस खोजते हैं, उनमें आई यू डी इंसर्शन कराते हैं, या हो सकता है कि डॉक्टर इम्प्लीमेंट करती हो एम टी पी या तो फिर ट्यूबेक्टमी, वेसेक्टमी, तो उन लोगों को अलग तरीके से इंसेंटिव दिया जा सके ताकि उन लोग इस काम को और एनकरेज तरीके से किया जा सके। And use of mass media, ठीक है, मोटिवेट करना पूरी कम्युनिटी को रेडियो के ज़रिए, टेलीविज़न के ज़रिए, सिनेमा, न्यूज़पेपर, पैम्पलेट्स एटसेट्रा, ठीक है। तो this are all about National Family Welfare Programme. I hope कि आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा प्रोग्राम के बारे में।